अस्सलामुअलैकुम गाइस, आज है हमारा lecture number 1, introduction to statistical theory part 1, professor Sher Muhammad Chaudhry. Chapter हमारे पास है 2, Presentation of data. Example है 2.2 जिसमें वो कहते हैं make a group frequency. Mean हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का टेबल बनाना है। ये हमारे पास डाटा गिवन है। सबसे पहले हम लोगों ने ग्रुप फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना होता है, डाटा में से सबसे लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, then smallest value find out करनी है। तो जो हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू वो है 204 और जो हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू वो है 68। Then हम लोगों ने टोटल नंबर फाइंड करने, हम लोगों ने क्या करना है, लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है वो है 204, then smallest value find out करनी है वो है 68। Then हम लोगों ने क्या करना है, रेंज फाइंड आउट करनी है। रेंज हमारे पास क्या होती है, largest value minus smallest value. 204 minus 68 करना है, हमारे पास आंसर आ जाएगा 136। ये हमारे पास क्या है, रेंज। Then हम लोगों ने क्या करना है, के फाइंड आउट करना है। वो क्या होता है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस। उसका हमारे पास एक फार्मूला होता है 1 प्लस 3.3 लॉग एन। एन हमारे पास क्या होती है, number of classes. Number of classes हमारे पास कितनी है, 60। मीन हमारे पास गिवन डेटा कितना है वो हमारे पास 60 है। हम लोगों ने क्या करना है, के की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है, 60 लॉग लेना है 60 का, वो हमारे पास आ जाएगा 1.78। Then हम लोगों ने क्या करना है, उसको 3.3 के साथ मल्टीप्लाई कर देना है और 1 में ऐड कर देना है, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 6.86। तो हमारे पास ये इक्वल होता है 7 के। तो हमारे पास जो के की वैल्यू वो है 7। अब हम लोगों ने क्या करना है, क्लास इंटरवल फाइंड आउट करना है। उसका फार्मूला हमारे पास होता है रेंज ओवर के। मीन जो हमारे पास रेंज है उसको हम लोगों ने के पे डिवाइड करना है। तो रेंज हमारे पास थी 136 और के की वैल्यू थी हमारे पास 7। तो हम लोगों ने 136 को 7 पे डिवाइड कर दिया तो हमारे पास आंसर आया 194.6, जो कि इक्वल होता है 20 के। मीन हमारे पास क्लास इंटरवल आ गया 20। फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना होता है, लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, then हम लोगों ने स्मॉलेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, then हम लोगों ने number of observation find out करते हैं करते हैं जिसे हम लोग के से डिनोट करते हैं। Then हम लोगों ने क्लास इंटरवल फाइंड आउट करना होता है। अब हम लोग बनाते हैं अपना टेबल। सबसे स्मॉलेस्ट क्लासेस बनाने के लिए क्या करते हैं, जो हमारे पास सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू होती है वहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट करना होता है, और जो हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू होती है, मीन हम लोगों ने अपनी क्लासेस वहाँ से स्टार्ट करनी होती है कि हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू भी उसके अंदर आ जाए और हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू भी उसके अंडर आ जाए। तो हम लोगों ने अपना टेबल स्टार्ट किया 68 से, क्योंकि हमारी स्मॉलेस्ट वैल्यू थी 68। तो हमारे पास क्लास इंटरवल जो था वो था 20। तो हमने 20 के डिफरेंस के साथ क्लासेस बनानी है। मीन 68 है तो हम 20 का डिफरेंस देंगे, 20 ऐड करेंगे तो 88 आ जाएगा। Then हम लोगों ने इसी तरह टेबल बना लेना है। 88 से प्रीवियस लेटर हमारे पास 87 है तो हम लोग यहाँ पे 87 राइट कर देंगे। इसी तरह हम लोगों ने क्या करना है, क्लासेस बना लेनी है। Then हम लोगों ने क्या करना है, class boundaries बनानी है। class boundaries बनाने के लिए क्या करते हैं, जो हमारे पास ये वाली वैल्यू होती है उसमें से इस वाली वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करते हैं और उसको हम लोग 2 पे डिवाइड करते हैं। जो हमारे पास आंसर आता है उसको हमारे पास लोअर क्लास लिमिट में से सब्ट्रैक्ट करते हैं और अपर क्लास लिमिट में से में ऐड करते हैं। जो हमारे पास फर्स्ट वाली वैल्यू होती है वो हमारे पास लोअर क्लास लिमिट होती है, जो हमारे पास सेकंड वाली होती है वो हमारे पास अपर क्लास लिमिट होती है। ये हमारे पास सारी क्या है, लोअर क्लास लिमिट्स, और ये वाली हमारे पास अपर क्लास लिमिट्स हैं।
तो हम लोगों ने क्या करना है, हम लोग इन वैल्यू को भी यूज़ कर सकते हैं, इन वैल्यू को भी यूज़ कर सकते हैं। मीन हम लोगों ने क्या करना है, 108 में से 107 को सब्ट्रैक्ट करना है तो हमारे पास 1 आ जाएगा। उसको देन हम लोगों ने क्या करना है, 2 पे डिवाइड कर देना है, वो हमारे पास 0.5 आ जाएगा। अब हमने क्या करना है, 0.5 को लोअर क्लास लिमिट्स में से सब्ट्रैक्ट करते जाना है और अपर क्लास लिमिट में हम लोगों ने उसे ऐड करते जाना है, तो हमारे पास वो class boundaries आ जाएगी। हम लोगों ने क्या किया, 68 में से 0.5 को सब्ट्रैक्ट किया तो 67.5 आ गया है। अब हमने क्या करना है, 87 में हम लोगों ने 0.5 को ऐड कर देना है तो हमारे पास ये class boundaries आ जाना। इस तरह हमने क्या करना है, सारी क्लासेस लिमिट की class boundaries find out कर लेनी है। Then हम लोगों ने क्या करना है, मिड पॉइंट फाइंड आउट करना है। मिड पॉइंट क्या होता है, हमारे पास अपर क्लास बाउंड्री और लोअर क्लास बाउंड्री को ऐड कर दे, then हम लोग उसको हाफ कर दे तो हमारे पास मिड पॉइंट आ जाते हैं। क्लास बाउंड्री को भी हम लोग ऐड कर सकते हैं, हम लोग क्लास लिमिट्स को भी ऐड कर सकते हैं। मीन आंसर सेम ही आएगा। अगर हम क्लास बाउंड्रीज में को दोनों को ऐड कर दें और उसको 2 पे डिवाइड कर दें तो भी हमारे पास आंसर आ जाएगा। अगर हम क्लास लिमिट्स को ऐड कर दें और उसको टू से टू पे डिवाइड कर दें तो भी हमारे पास मिड पॉइंट आ जाएंगे। Then हम लोगों ने क्या करना है, tally या frequency. मीन हमारे पास जो क्लासेस हैं उस क्लासेस में कितना ही हमारे पास वैल्यूज़ आ रही हैं, कितनी क्लासेस आ रही हैं, वो हम लोगों ने यहाँ पे राइट करनी है। अब हमारे पास जो डाटा गिवन होगा ना, उसमें हम लोगों ने देखना है कि 68 से 87 तक हमारे पास कितनी वैल्यूज़ आ रही हैं, तो वो हम लोगों ने यहाँ पे राइट करनी है। अब हमारे पास जो डाटा गिवन था वहाँ पे 68 से 87 तक, 87 में 11 वैल्यूज़ आ रही थी, तो हम लोगों ने यहाँ पे 11 राइट किया। इस तरह सारी क्लासेस का हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। लास्ट में हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने जो हमारे पास फ्रिक्वेंसीज है ना, जो हमारे पास frequency आएंगी या जो हमारे पास tally आएंगी उनको ऐड कर देना है। अगर तो वो हमारे पास जो ऐड करने से जो हमारे पास आंसर आएगा वो जो हमारे पास नंबर ऑफ क्लासेस थी उसके सेम आ जाए तो हमारे पास जो टेबल है वो सही है, अदरवाइज चेक कर लें उसमें मिस्टेक होगी। मीन हमारे पास जो फ्रिक्वेंसीज का टोटल होता है वो हमारे पास जो नंबर ऑफ क्लासेस होती है ना उसके इक्वल आना चाहिए। अब हमारे पास है Example 2.3 जिसमें वो कहते हैं construct a group frequency distribution. इसमें भी हम लोगों ने क्या करना है, ग्रुप Frequency distribution का टेबल बनाना है। तो हमारे पास नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, उन्होंने नंबर ऑफ क्लासेस उन्होंने हमें बताई हुई है कि वो 88 है। सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, गिवन डेटा में से लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो है 14.0। Then smallest value find out करनी है, वो है हमारे पास 3.9। Then range find out करनी है, रेंज हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू में से स्मॉलेस्ट वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो वो हमारे पास है 10.1। Then हम लोगों ने number of observation, number of classes find out करनी है, sorry number of observation find out करनी है, वो है के वन प्लस थ्री पॉइंट थ्री log N. तो यहाँ से हम लोगों ने के की वैल्यू फाइंड आउट कर ली, वो है हमारे पास 7.4। क्या करना है, क्लास इंटरवल फाइंड आउट करना है, वो होते हैं रेंज ओवर के। मीन जो हमारे पास रेंज है उसको के पे डिवाइड करना है, तो हमारे पास आंसर आ गया 1.36। मीन जो हमारे पास क्लास इंटरवल होगा वो इक्वल होगा 1 के। अब हमने क्या करना है, टेबल बनाना है।
सबसे पहले हम लोगों ने क्या करते हैं, अपने टेबल का नेम राइट करना होता है कि हम लोग टेबल बना किस चीज़ कर रहे हैं। तो ये हमारे पास है frequency distribution of main mean death rates. हम लोग मीन डेथ रेट्स का Frequency distribution table बना रहे हैं। तो हम लोग ने सबसे पहले टाइटल राइट आउट करना होता है। जो हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू थी वो थी 3.9, तो हम लोगों ने वहाँ से टेबल स्टार्ट करना होता है कि हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू भी उसके अंदर आ जाए और लार्जेस्ट वैल्यू भी। तो हम लोग अपनी क्लासेस 3.5 से स्टार्ट करते हैं। हमारे पास क्लास इंटरवल था 1, तो हम लोगों ने 1 का यहाँ पे डिफरेंस देना है। 3.5 है तो 1 ऐड करेंगे तो 4.5 आएगा, देन फोर वन ऐड करेंगे तो 5.5 आ जाएगा। इस तरह हम लोगों ने अपनी क्लासेस बना लेनी है। देन क्लास बाउंड्रीज बनानी है। क्लास बाउंड्रीज में क्या होता है, हम लोगों ने इस वाली वैल्यू में से इस वाली वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करना है, या फिर हम लोग इस वाली वैल्यू में से भी इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं। मीन कोई भी क्लास लिमिट्स में से हम लोग कोई भी वैल्यूज़ ले सकते हैं। बस हमने क्या करना है, 4.5 में से 4.4 को सब्ट्रैक्ट करना है, देन हम लोगों ने उसको 2 पे डिवाइड करना है। जो आंसर आएगा उसको हम लोगों ने लोअर क्लास लिमिट में से सब्ट्रैक्ट करते जाना है और अपर क्लास लिमिट में ऐड करते जाना है, तो हमारे पास क्लास बाउंड्रीज आ जाएंगी। देन हम लोगों ने Frequency बनानी है। Frequency Frequency में क्या होता है, हम लोगों ने अपने डाटा में से देखना है कि हमारे पास 3.5 से लेकर 4.5 तक कितनी हमारे पास फ्रिक्वेंसीज आ रही हैं, या फिर हम लोग क्लास बाउंड्री में में से भी देख सकते हैं कि 3.45 से लेकर 4.45 तक हमारे पास कितनी क्लासेस हैं जो इनके इनमें आ रही हैं, वो हम लोगों ने Frequency में राइट कर देनी है। इस तरह हम लोगों ने अपनी Frequency वाला टेबल बना लेना है। लास्ट में हम लोगों ने क्या करना है, सारी फ्रिक्वेंसीज को ऐड कर देना है। जो हमारे पास Frequency को ऐड करने से आंसर आना है वो हमारे पास नंबर ऑफ क्लासेस के सेम आना चाहिए। टोटल नंबर हमारे पास 88, तो यहाँ पे Frequency को ऐड करने से भी हमारे पास 88 आया है। मेन हमारे पास Frequency को ऐड करने से जो आंसर आएगा वो नंबर ऑफ क्लासेस के सेम होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है Example 2.4, जिसमें वो कहते हैं construct a frequency distribution table, indicate the class boundaries and class limits clearly. क्या करना है, Frequency distribution table बनाना है। तो हम लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, गिवन डाटा में से लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जो कि हमारे पास है eighty point eighty one point seven two. Then हम लोगों ने स्मॉलेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो है 18.95। Then range find out करनी है, जो कि हमारे पास largest value minus smallest value होती है, तो हमारे पास आंसर है 62.76। टोटल नंबर ऑफ क्लासेस हमारे पास 30 है। मीन हमारे पास जो Frequency को ऐड करने से आंसर आना चाहिए वो हमारे पास 30 ही आना चाहिए। अब हम लोगों ने क्या करना है, के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो होती है 1 प्लस 3.3 लॉग एन। एन हमारे पास क्या है, टोटल नंबर ऑफ क्लासेस। अब हमने क्या करना है, के की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है। देन हम लोग ने क्लास इंटरवल फाइंड आउट करना है, वो रेंज ओवर के के फार्मूले से हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। क्लास इंटरवल हमारे पास है 13। अब हम लोग अपना टेबल बनाते हैं। टेबल बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने हेडिंग देनी होती है टेबल की, हम लोग किस चीज़ का टेबल बना रहे हैं। तो हम सबसे पहले हम लोगों ने क्लासेस राइट करनी है, then class boundaries, then tally, then frequency. जो हमारे पास क्लासेस हैं अब हम लोगों ने वो बनानी है। तो हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू है 18.72, तो हम लोगों ने अपनी क्लासेस वहाँ से स्टार्ट करनी है कि हमारे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू भी उसमें आ जाए और हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू भी उसी के अंडर आ जाए। तो हम लोगों ने अपनी क्लास 18.95 से स्टार्ट किया है। ये हम लोगों पे खुद पे डिपेंड करता है कि हम लोग अपनी क्लास कहाँ से स्टार्ट करें। वहाँ से स्टार्ट करनी है कि हमारे पास 18.72 उसके अंडर आ जाए। हम लोग 18.72 से भी हम अपनी क्लास को स्टार्ट कर सकते हैं।
18.95 से मैंने अपनी क्लास स्टार्ट की है, उसमें क्लास इंटरवल हम लोगों ने 13 का देना है। 18.95 में 13 को ऐड करना है तो 31.95 आ जाना है। इस तरह हम लोगों ने अपनी क्लासेस बना लेनी है। class boundaries बनाने के लिए क्या करना है, 31.95 में से 31.94 को सब्ट्रैक्ट करना है, उसका जो आंसर आएगा उसको 2 पे डिवाइड करना है, फिर उसका जो आंसर आएगा उसको हम लोगों ने लोअर क्लास लिमिट्स में से सब्ट्रैक्ट करना है और अपर क्लास लिमिट्स में ऐड करना है। तो इस तरह हमारे पास फ्रिक्वेंसी class boundaries आ जाएंगी। अब हम लोगों ने देखना है कि हमारे पास 18.945 से लेकर 31.945 तक कितनी क्लासेस आ रही हैं, वो हम लोगों ने यहाँ फ्रिक्वेंसीज में राइट कर देनी है। देन हम लोगों ने क्या करना है, फ्रिक्वेंसीज को ऐड करना है और उसका आंसर नंबर ऑफ क्लासेस के साथ मैच करना है। तो हमारे पास नंबर ऑफ क्लासेस कितनी थी, 30, और हमारे पास फ्रिक्वेंसी को ऐड करने से भी 30 आ रहा है। मीन ये दोनों चीज़ें हमारे पास सेम होनी चाहिए। अब हमारे पास एग्जाम्पल 2.5 जिसमें वो कहते हैं Frequency distribution table बनाना है। तो सबसे पहले हम लोगों ने टेबल की हेडिंग दे देनी है, वह है frequency distribution of assistant in 50 retail establishment. तो नंबर ऑफ हमारे पास जो क्लासेस हैं वो कितनी है, 50। मीन हमारे पास फ्रिक्वेंसी को ऐड करने से हमारे पास 50 आना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोगों ने नंबर ऑफ असिस्टेंट, असिस्टेंट्स हम लोगों ने राइट करने हैं, वो 0 1 0 से लेकर 9 तक, क्योंकि हमारे पास जो स्मॉलेस्ट वैल्यू थी वो 0 थी और जो हमारे पास हाईएस्ट वैल्यू थी वो हमारे पास 9 थी। अब हम लोगों ने देखना है कि हमारे पास 0 कितनी दफ़ा आ रहा है, वो हमारे पास 3 टाइम आया, इसी तरह 1 हमारे पास 4 टाइम आ गया। हम लोगों ने सारी फ्रिक्वेंसीज में राइट कर देना है। फिर हम लोगों ने फ्रिक्वेंसी को ऐड करना है, जो उसका आंसर आएगा वो हम लोगों ने नंबर ऑफ क्लासेस के साथ मैच करना है, वो दोनों हमारे पास सेम होने चाहिए।
तो आज के lecture की आप लोगों को समझ आई होगी। अगर किसी क्वेश्चन की समझ नहीं आई तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।